नमसकार बहुत स्वागत है आपका भगवान सिभ सावन के महीने में सो परिवार पिर्थवील लोग पर रहते हैं सिवालाय में रहते हैं और भगत सिभ जी को प्रसंड़कर अपनीमनो कामना उनसे कहते हैं और वो पूरी भी होती है लेकिन सिभ जी को कुछ ऐसी बस्तूए है जो जरूर अर्पित करनी चाहिए सिभ को सबसे प्री महिना स्रावन का महिना है और इस महिने में भगवान सिभ को कुछ ऐसी बस्तुएं हैं जो आप जरूर अर्पित करें सिभ देंगे वर्दान लेकिन कुछ ऐसी बस्तुएं हैं जो भूल कर भी अर्पित ना करें जाती है प्रवस्तुलिय। प्रत्यक्षिवधान के नुसार पूजा करें, तो रोग सोग परिवारी कलकलेस है, उसका भी नास होता है, चुकि पहला सोमबार 26 जुलाई को है, दूसरा सोमबार 2 अगस्त, तीसरा सोमबार 9 अगस्त और 14 अगस्त को है, अब सिव सत्य हैं, सिव सवर्पन हैं, त्याग हैं, परिभासित होने से परे हैं और सास्त्रों में कहा गया है कि जिस तरह सत्य और सक्ती एक दूसरे के बेगार अधूरे हैं जिस तरह आत्मा और मन के बेगार सरीर जागरित नहीं हो सकता उसी प्रकार सिव और पारवती जी एक दूसरे के बेगार कलपना नहीं की जा सकती तो स्रावनमा एक ऐसा अफसर है जब आप अपने अंतर नहित सत्य सो रूप सीव और उर्जा के रूप में बिद्धिमान सक्ति को एकाकर कर सकते हैं तो चलिए जानते हैं सिबलिंग पर क्या अर्पित करके आप किस मनो कामना को पुरी कर सकते हैं सिबलिंग पर दूद अर्पित करने से आरोग गी की प्राप्ति होती है यानि आपका स्वास्त अच्छा रहता है अगर आप दही अर्पित करते हैं तो जीवन में खुसियां, हर्स, लास की प्राप्ति होती है यानि कि आपका सुक्र बेहतर होता है और भौक्ती सुक्सादन आपके जीवन में बढ़ जाता है अगर आप सिबलिंग पर घी अर्पित करते हैं तो आपका तेज बढ़ता है आपके हर जगा आपका सम्मान बढ़ता है और संतान की प्राप्ती होती है संतान तरक्की करता है अगर आप सहद अर्पित करें तो आपकी सौंदर आपका खुब सुख सम्रिद्धी एस्वरी की प्राप्ति होती रहे तो सिबलिंग पर सक्कड या फिर गुड की डली अर्पित करें ऐसा करने से जीवन में सुख और धन की कमी कभी नहीं होती चाहे आप कैसी भी स्थिती में हो सिबलिंग पर अगर स्रावन माह में आप इत्र अर्पित करते हैं तो धर्म की प्राप्ति होती है इत्र अर्पित करने से जीवन में उमंग बढ़ता है खुसियां आती है और अगर सुगंधित तेल अर्पित करें तो धन धाने की बिर्दी होती है बहुत इक सुख बढ़ते ह चंदन अरपित करने से समाज में यसमान समान बढ़ता ही चला जाता है वैसे तो भगवान सिब की पूजा में सबसे ज़्यादा भांग, धतूरा, दूद, चंदन और भस्म अरपित करने का विधान है भगवान सिब को बैरागी भी कहा जाता है और सिब लिंग में आम जीवन में जो इस्तेमाल चीजे होती है उसको नहीं चड़ा जाता तो चलिए हम जानते हैं वो कौन सी चीजे हैं जो बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है संख से भूल कर भी सिब जी को जल मतर पित कीजिए भगवान सिब ने संख चूर नामक असूर का बद किया था और संख को उसी असूर का प्रतीक माना जाता है जो कि भगवान स्री हरिका भकता इसलिए भगवान सिब की पुजा में संख इस्तेमाल नहीं होता है चाबल टुटा फुटा हुआ बिलकुल भी इस्तेमाल ना करें सिप की पुजा में पहले से आप चुनकर रख लें एकदम साबूत होना चाहिए और सास्त्रों में लिखा है टुटा हुआ चाबल और सुद्ध होता है तुलसी के पत्ते सिब जी की पूजा में तुलसी के पत्ते अरपित नहीं किया जाते क्योंकि भगवान विश्णू ने तुलसी को पत्नी के रूप में सुईकार किया है हल्दी स्तरीलिंग है और सिभलिंग पर कभी भी हलुग की जाती कि किसी मांगली चीजों में यूज होता है सिंदूल सिंदूल को भी чем सिंदूल जो सव भागे का प्रतीक है और सिपजी बैरागी इसलिए क्सिग को कॉक्भ्ल यह नहीं पॉन करने करना है और ना ही अगर आप बत रखते हैं तो आप जो सिबिलिंग पर चीज़ें और इन चीज जाओने उसको तो नहीं इंखाना है और रहुके तुम पर है यह सिबिलिंग पर हाब तो दो लोट करेंदं। बाद में इस लोंग को उठा कर अगर आप घर में पूजा करते हैं तो पास के किसी मंदिर में रखाएं या फिर कहीं मिट्टे में दबा दें सिबलिंग पर अगर आप चंदन अर्पित करें तो समाज में यस, मान, समान बढ़ता ही चला जाता है चंदन अर्पित करने से मस्तक ठंडा रहता है आपका चंद्रमा बेहतर होता है और अगर आप सिबलिंग पर भांग अर्पित करते हैं तो समस्त पापों का नास होता है भांग के पत्ते भी अर्पित किया जाते हैं सिबलिंग पर बुराईया समाप्त होती है अगर आप आउला अर्पित करें या आउले का रस अर्पित करें तो जीवन में खुसिया आती है आप दिरगायू होते हैं अगर केसर अर्पित किया जाए तो दामपत्य जीवन सुख में रहता है विवाह में आने वाली अर्चने समाप्त होती है और मन चाहा जीवन साथ ही प्राप्त होता है गंडे का रस अर्पित करने से सिबलिंग पर आपके जीवन में मिठास बढ़ती है सुखों की प्राप्ती होती है और परिवार के सदस्यों के मद्ध प्रेम भी बना रहता है गेहुम चढ़ाने से बंस ब्रदी होती है और योगी संतान की प्राप्ती होती है एक मुठी गेहुम अरपित किया जा सकता है सिबलिंग पर अगर आप चावल अरपित करते हैं एक भी दाना अरपित कर दें तो जीवन में धन सुक समरिद्धी की कमी कभी नहीं होगी अगर काला तिल अरपित करें तो समस्त पापों का बिमारियों का नास होता है सिबिलिंग पर अगर आप बेलपत्र अर्पित करें जो कि सिब जी को सबसे प्री है तो सभी संकट दूर होते हैं बेलपत्र पांच जगह अर्पित किये जाते हैं गनेज जी को सिब जी को जलाधारी पर और नंदी महराज को और सिब जी के माथे पर अगर आप समी के पत्ते और पित करते हैं तो जीवन में बस यह समझने की स्वर्न दान के इतना पूर्ने मिलता है और किसी चीज़ की कभी कमी रहती ही नहीं इसलिए जहां तक संभव हो आप जो समी का पुस्प होता है न समी के पुस्प अगर सिविलिंग पर आप जैसे की चार सुमबार के दिन चरहा देते हैं तो उसके लिए आपको बस समी के पौधे तक ही जाना है हाला कि मार्केट में खरिद के नहीं मिलता आपको किसी पौधे को देखकर रखना है और वहीं से तोड़कर अरपित करना है समी कपुस परपीत करने से सिवजी अति प्रसन होते हैं वैसे पत्ते से अप काम चला सकते हैं और जो जो अरपित करने से तो सांसारिक सुखों की प्राप्ती होती है जो अरपित करने वैसे तो अगर आप एक लोटा जल में थोड़ा सा कुसा घास डाल कर सिबलिंग पर अरपित करें तो पित्री दोस्त समाप्त हो जाता है पित्री लोग संतुष्ट होते हैं और आप पर किर्पा बढ़साते हैं कमल का पुस्प अरपित करने से जीवन में धन, मान, समान, एस्वरे सब कुछ बढ़ता है क्योंकि कमल का पुस्प सरीहरी को भी पसंद है और सिबजी को भी तो सुख सांती सम्रिद्धी बढ़ती है हर सिंगार का पुस्प भी अर्पित करने से आपका सुक्र बेहतर होता है क्योंकि ये सुगंदित पुस्प है और एस्वरे बढ़ता है अगर आप चमेली के पुस्प अर्पित करते हैं तो जीवन में सुख समरिद्धी दोनों ही बढ़ता चला जाता है तो सिबजी पर अगर आप उनके सबसे पसंदिदा धातूरे का पुस्प या धातूरे का फ़ल अर्पित करें तो सुयोग्य संतान प्राप्त होता है जो कुल का नान रोसन करता है तो आपको भी अगर धतूरे का पुस्प या फिर फल मिल जाए तो सिब जी को जरूर अर्पित करें अर्पित करने से मन चाहे संतान की प्राप्ति भी होती है आंकड़े का पुस्प से अगर उनका स्रिंगार करें तो जीवन के सभी सुख मिलते हैं पित्रों को मोक्ष की प्राप्ती होती है सफेद या बैगनी जो भी आकरा मिल जाए उसी से सिप जी को मनाईए अलसी का पुस्प अगर सिप जी की पूजा करे तो सभी देपताओं का आप प्रिय हो जाते है यानि सभी देपताओं का आसिरबाद आपको मिलता रहता है अगर और इसके साथ ही अगर आप बेले के पूष्प से उन्हें पूझते हैं तो मन चाहा सुंदर जीवन साथी मिलता है कनेर के पूष्प अर्पीत करने से जीवन में खुसियां आती है और सत्रु विरोधी सांथ रहते हैं मोरपंख अर्पीत करने से जो स्री कृष्प के माथे पर बिरास्ते हैं तो अगर सिबजी को अर्पीत किया जाए तो सत्रु विरोधी भी सांथ रहते हैं और आपका सुख बढ़ता है केला अर्पीत किया जाए तो संतान का सुख मिलता है तो सिब जी को अक्सर ही आप जल और बिलपत्र अर्पित करते हैं लेकिन कुछ ऐसी बस्तों जो अर्पित नहीं करना चाहिए जैसे कि सिंदूर इसके साथ ही सिबलिंग पर आप संग से जल अर्पित नहीं कर सकते तुलसी का पत्ता नहीं अर्पित कर सकते तूटा हुआ चावल अरपित नहीं कर सकते और लाल चंदन और केटकी कपुस भी अरपित नहीं कर सकते नारियल तो अरपित कर सकते हैं पर नारियल फोड़ कर जलना चड़ाए इलाइची अरपित करने से सुक बढ़ता है सुक्र मजबूत होता है और पान का पत्ता पूजा करने के बाद लास्ट में पान के पत्ते पर एक सिक्का, थोरी सी मौली धागा, थोरी सी मीठी वस्तू और लौंग इलाइची रखकर दक्षिना के रूप में उन्हें समर्पित करें तो आपकी पूजा संपूर न हो जाती है लाल गुढ़ल का पूश पर पित करने से सत्रू विरोधी सांत रहते हैं और अगर आपके कुंडली में काल सर्फ दोस हो तो चांदी के या तामबा का नाग नागिन का जोड़ा सिबजी को अरपित कर दे खासकर अगर उस दिन नाग पंचमी हो तो आपका काल सर्फ दोस भी समाप्त हो जाता है अगर किसी को स्वास्त की समस्या है तो जल में पांच पीपल के पत्ते डाल कर जो बेक्ती बीमान है मानसिक या सारीडी क्रूप से उनके उपर से आप पंच बार वार ले और सिबलिंग पर चरहा दे तो उनका स्वास्त की समस्या दूर हो जाती है अगर हरा मूंग अरपित करते हैं सिबलिंग पर आपका बुद्ध की समस्या समाप्त होती है आपकी वानी का तेज बढ़ता है आपका बुद्ध बेहतर होता है और हर तरफ आपकी पूछ होती है अगर आप सिबलिंग पर अभीर गुलाल अरपित करते हैं किसी भी कलर का अरपित कर सकते हैं आपका सुक्र बेहतर होता है अगर कोई बैवाहिक जीवन में कष्ट हो या जीवन में चारों दिशाओं से तल्की होती है साम के वक्त सिम्जी के मंदिर में पास किसी भी मंदिर करें तो जीवन में अंधेरा कभी नहीं रहेगा यानि कि पूरे सावन में आप पास की किसी भी मंदिर के सिली पर या मंदिर में ही जाकर एक दिया जरू जलाया करें दिया तेल का भी हो सकता है घी का भी हो सकता है आपकी सिर्धा पर है तो हम आपसे विदा लेते हैं जानकारी अपनों से वीडियो को सेर कीजे और कमेंट में हर हर महादेव चरू लिखेगा धन्यवाद